Hello friend, welcome to my YouTube channel health life. Friends, आज हम जानेंगे मखाना के बारे में। सूखे मेवे में शामिल होने वाले मखाने को भारत के साथ साथ पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो मखाना को भून कर खाना पसंद करते हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी, स्वाद के साथ यह सेहत के लिए भी अत्यधिक लाभकारी है। इस वीडियो में हम मखाना के बारे में बहुत ही अच्छे से बताएँगे। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि मखाना क्या है। तो हम आपको बता दें कि मखाना कमल के बीज को कहते हैं। यह एक स्वादिष्ट और पौष्टिक खाद्य पदार्थ है। इसे कई लोग कई नाम से जानते हैं, जैसे कि फॉक्स नट, फूल मखाना, लोटस सीड्स और गोरगन नट्स। इसके अलावा यह कई प्रकार के पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जो सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। आगे हम बात करेंगे इसमें मौजूद औषधीय गुण के बारे में। तो हम आपको बता दें कि मखाना में कई प्रकार के औषधीय गुण पाए जाते हैं। मखाना में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी ट्यूमर प्रभाव होते हैं। इसके अलावा यह कई खास एल्कलॉइड से भी समृद्ध होते हैं। अब हम जानेंगे Benefits of mkhana, यानी मखाना के सेवन से होने वाले फायदों के बारे में। सबसे पहला फायदा है वजन को कम करने के लिए। वजन घटाने के लिए मखाना के फायदे की बात करें तो इसका उपयोग मोटापे की समस्या से छुटकारा दिलाने में काफ़ी मददगार साबित होगा। कमल के बीज में मौजूद एथेन का अर्क शरीर में फैट सेल्स को नियंत्रित करेगा, इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि, कि इसका उपयोग वजन को कम करने में सहायक होगा। दूसरा फायदा है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में। अगर बात करें ब्लड प्रेशर में मखाने के फायदे की तो माना जाता है कि मखाने को नियमित इस्तेमाल से इस गंभीर समस्या से काफ़ी हद तक राहत पाई जा सकती है। अगर आपको भी बीपी की समस्या है तो आप मखाना का सेवन जरूर करें। तीसरा फायदा है डायबिटीज़ के लिए। डायबिटीज़ की समस्या से राहत पाने के लिए भी आप मखाना का सेवन जरूर करें। मखाना में एसिस्टेट स्टार्च और हाइपोग्लाइसेमिक, जो कि ब्लड शुगर को कम करने वाला प्रभाव है, यह प्रभाव मधुमेह की समस्या को नियंत्रित करने में सहायक होगा। चार नंबर फायदा है हृदय के लिए। जैसा कि फ्रेंड हमने पहले आपको बताया कि मखाना का सेवन उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने का काम करता है। इसके अलावा यह मधुमेह और बढ़ते वजन को भी नियंत्रित करेगा। कमल का बीज आपको हृदय संबंधी समस्याओं से बचाएगा। पाँच नंबर फायदा है गर्भावस्था के दौरान। गर्भावस्था में मखाना का सेवन करना फायदेमंद होगा। मखाना का उपयोग आप गर्भावस्था के दौरान और प्रसव के बाद की होने वाली कमजोरी को दूर करने के लिए करें। इसके अलावा इसमें मौजूद पोषक तत्व जैसे आयरन, प्रोटीन, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो कि गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को स्वस्थ रखने में मदद करेगा। इसके अलावा यह अनिद्रा यानी नींद न आने की समस्या में भी काफ़ी फायदेमंद होगा और मखाना में पाए जाने वाले गुण मसूड़े से संबंधित सूजन और बैक्टीरियल प्रभाव से होने वाली समस्या को समाप्त करेगा और मजबूत और स्वस्थ बनेगा। इसके साथ ही आप इसका उपयोग त्वचा से संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं।
अगर बात करें इसके स्वाद की तो इसका स्वाद खाने को लाजवाब और जायकेदार बना देता है। सबसे ज़्यादा लोग मखाने का खीर खाना बहुत पसंद करते हैं। अब हम जानेंगे मखाना का उपयोग कैसे करें। मखाना को फ्राई कर स्नैक्स के रूप में इस्तेमाल करें। कई लोग मखाना का खीर बनाकर खाना पसंद करते हैं। आप इसे सब्जी बनाते समय भी मटर और पनीर के साथ शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे सूखे मेवे की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे मखाना से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। Thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।